Hello friends, welcome back my YouTube channel. आज मैं आप सभी के सामने बहुत ही आसान से ये डिज़ाइन लेकर के आई हूँ। जैसा कि आप देख पा रही हैं, बहुत ही प्यारा नज़र आ रहा है। एक कलर के ऊन में मैंने इसे अप्लाई किया है और बिल्कुल ही नया डिज़ाइन है। तो आप इस डिज़ाइन को स्वेटर में, टोपी में, मफलर में बना सकती हैं, कार्डिगन वगैरह बना सकती हैं। फुल बाजू के स्वेटर बनाती हैं तो आप इसे बॉर्डर के सैंपल में बॉर्डर की तरह इस्तेमाल करिए, फिर उसके बाद दूसरा डिज़ाइन भी बना सकती हैं। बहुत ही प्यारा डिज़ाइन है और इसे बनाना उतना ही आसान है। ये एट फन रो का, एट लाइन का ये डिज़ाइन है। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए चलिए बनाते हैं इस डिज़ाइन को। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, और जिन्होंने सब्सक्राइब कर रखा है उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। साथ ही वीडियो अगर पसंद आता है तो हमारे वीडियो को लाइक करें और शेयर करें इस वीडियो को। तो चलिए बनाते हैं इस डिज़ाइन को। आपने जितने भी फंदे ले रखे हैं उसमें ही ये पैटर्न बनेगा। तो स्टार्टिंग से मैं आपको बना करके बताऊंगी कि कैसे आप इस डिज़ाइन को बना सकती हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने 22 फंदे ले रखे हैं और एक लाइन उल्टा बीन लिया है। अगर आप बॉर्डर बनाने के बाद इस डिज़ाइन को बनाना चाहती हैं तो भी बना सकती हैं। तो चलिए बनाते हैं इस डिज़ाइन को। तो फर्स्ट रो राइट साइड से, जैसे ये वाला जो सिंबल होता है उसे हमें राइट साइड कहते हैं। तो आपको क्या करना है, पहले फंदे आप उतार लीजिए या फिर बीन सकते हैं। इस तरीके से सभी फंदे सीधे बीनेंगे। ऑल द स्टिच हमें सभी फंदे सीधे बीन लेने हैं और इस डिज़ाइन को बहुत ही आसान तरीके से बना सकती हैं। तो पहला सिलाई हमें राइट साइड से सीधे बीन लेने हैं। देखिए फ्रेंड्स, तो इस तरीके से मैं इसे कंप्लीट कर लेती हूँ। फर्स्ट रो राइट साइड से इसे सीधा बीन लेंगे। सीधे फंदे बीन लिए हैं। अब जो है बैक साइड से हमें सेकंड रो हमें सभी फंदे उल्टे बीनने हैं। ये सेकंड रो है बैक साइड से, तो इसे सभी फंदे उल्टे बीनेंगे। जैसा कि मैंने बताया है आपको, सिर्फ उल्टा सीधा बीनना है और आपका ये डिज़ाइन बन करके तैयार हो जाएगा। तो ये सेकंड रो बैक साइड से, तो इसे मैं कर लेती हूँ कंप्लीट। आप भी इसे कर लो कंप्लीट। तो इस तरीके से ये थर्ड रो भी हो गई कंप्लीट। अब हम आ जाएंगे फोर्थ रो में। तो ये फिफ्थ रो आप कैसे हैं पीछे से काउंट कर सकते हैं। One two three four, four row हो गया है कंप्लीट। अब हमें यहाँ पे फिफ्थ रो कंप्लीट करना है राइट साइड में। इसी तरीके से हमें सेवेंथ रो कंप्लीट करना है, सिर्फ उल्टे और सीधे। तो ये फोर्थ रो हो गया, फोर्थ सिलाई। अब ये सिक्स फाइव सिलाई चल रहा है राइट साइड से। पांचवी सिलाई है आगे तरफ से, इसे भी हमें पूरी सिलाई सीधा सीधा ही बीनना है। इसी तरीके से सेवन सिलाई मतलब सातवीं सिलाई तक हमें सिर्फ उल्टा सीधा बनाना है। ये पांचवी है, फिर बैक साइड से आऊँगी, फिर एक फ्रंट साइड से जाऊँगी।
सेवन सिलाई तक आपको ध्यान रखना है कि सेवन सिलाई तक बनेगा और ये डिज़ाइन जो है एटवें सिलाई में बनेगा। जब आठवां सिलाई आप बनाएंगी वो बैक साइड आएगा और ये बैक साइड से ही डिज़ाइन बनेगा। तो ये देखिए पांचवा हो गया पूरा। अब ये छठा है, छठे को भी हमें बैक साइड से सभी फंदे उल्टे बिन लेंगे, है ना। बहुत ही आसान से डिज़ाइन बनाना, सिर्फ उल्टा सीधा बनाएंगी तो वो भी बन बहुत प्यारा सा आराम से बन जाएगा और जो भी नया स्वेटर बनाती हैं वो भी इस डिज़ाइन को बना सकता है। तो इसे मैं कर लेती हूँ पूरी सिलाई कंप्लीट, पूरे फंदे उल्टे बीन के। अब आ जाएंगे वापस से राइट साइड, इसको हमें पूरे फंदे सीधे बीन लेंगे। ये हमारा सातवां सिलाई है आगे की तरफ से। अब ये हो गया प्लेन बीनना हो गया कंप्लीट। अब जो है बैक साइड से मैं आपको डिजाइन बना करके बताऊंगी, तो ध्यान से देखिएगा कैसे बनेगा। देखिए सिर्फ अब हो गया ये कंप्लीट। कुछ इस तरीके से इतना चौड़ा जो है हमें सिर्फ उल्टा और सीधा बनाना है। अब जो है पीछे तरफ से देखिएगा कैसे डिजाइन बनेगा। उससे पहले आप एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा कि आपका कौन सा लाइन है। जैसे कि one two three four five and six, six line seven line हो चुका है। देखिए वन नीचे से काउंट करेंगे, one two three four five six and seven, seven line हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो अब जो है इसमें हम पैटर्न बनाएंगे। तो बैक साइड से पैटर्न बनेगा। पहले फंदे को उतार लेंगे, एक फंदा हमें उल्टा भी लेना है सिंपल ही। अब जो है दूसरा वाला फंदा देखिए, जैसे यहाँ पे एक फंदा हमें सिंपल ऐसे बिनते हैं ना, इसमें हमको ऐसे नहीं बिनना है। अब नीचे ये वाले फंदे को लेना है, देखिए इसको छोड़ करके यहाँ से लेना है, इसको सिलाई में ऐसे चढ़ा लेना है और दो फंदों का एक फंदा बना लेना है। एक फंदा बना लिए। अब जो है एक दो लिए थे तो अब हमें यहाँ पे तीसरा लेना है। इस तरीके से उठाएंगे और सिलाई में चढ़ाएंगे और ये हो गया तीसरा फंदा। अब वापस से क्या करना है, चौथा फंदा लेंगे, एक दो तीन और ये चार, चार चार वाले चौथे वाले फंदे को सिलाई में लेंगे आराम से, इसको ऊपर करेंगे और दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे। तो यहाँ पे कोई भी फंदे घट नहीं रहे हैं और बढ़ भी नहीं रहे हैं, बस नीचे से उठा करके ऊपर लाते हैं और उसके बाद उसको दोनों को बीन लेते हैं। तो देखिए ये हो गया चौथा सिलाई कंप्लीट हो गया। अब हमें पांचवा, one two three four and five, पांचवा जो नीचे लिखा है लाइन, एक दो तीन चार पाँच, पांचवें लाइन में जाएंगे, इसको उठाएंगे और दो का एक कर देंगे। अब आ जाएंगे छठवें लाइन में, एक दो तीन चार पाँच और ये छः, छः वाले लाइन को लेंगे। देखिए एक दो तीन चार पाँच और ये छः, सात लाइन का हमने ये डिजाइन प्लेन ही बीना था, तो इसीलिए मैंने बनवाया था ये सात लाइन को। तो देखिए ये हो गया छः हमारा कंप्लीट हो गया। अगर आप बीच में भूल जाएं कि कितने फंदे हमने लिए हैं तो यहाँ से आप गिन सकते हैं। जैसे कि एक सेम प्लेन ही बनाया है हमने, फिर उसके बाद दो तीन चार पाँच और ये छः, छठा फंदा है ये, तो छः। अब क्या करना है, इसे हमें घटाना है। जैसे कि आपने बढ़ाया ना, एक एक फंदे बढ़ाए हैं, तो अब यहाँ से हमें एक एक फंदे घटाना है। तो अब हमें कितना लेना है, पाँच लेना है। एक दो तीन चार और ये पाँच, ये पांचवा वाला फंदा है, इसको लेंगे, इसके ऊपर चढ़ाएंगे और दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे। देखिए ऐसे। फिर चौथा, एक दो तीन और ये चार, चौथे वाले को लेंगे, इसके ऊपर रखेंगे और ऐसे बना लेंगे। फिर तीसरा, एक दो और ये तीन, तीसरा लेंगे और इसके ऊपर चढ़ाएंगे और दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। अब देखिए दूसरा, एक और ये दो, दो हो गया, इसको भी चढ़ाएंगे सिलाई में और दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे। ये हो गया। अब एक फंदे को हमें एक्स्ट्रा रखना है बीच में, इसको हम ऐसे सिंपल ही बीनेंगे। फिर वापस से हमें दो फंदों का इसमें बनाना है। ये हो गया, नीचे से लेंगे, इसको ऊपर चढ़ाएंगे और दो फंदों को एक फंदा बना लेंगे इस तरीके से। अब दो हो गया था, अब तीसरा, एक दो तीन, तीसरे वाले नीचे से उठाएंगे, इसके ऊपर चढ़ाएंगे और दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे। तीन हो गया। अब आएगा चौथा, एक दो तीन और ये चार, चौथे वाले को उठाएंगे, इसके ऊपर रखेंगे और दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे। अब आएगा पांचवें की फंदे की बारी, one two three four and five, पांचवा फंदे को उठाएंगे ऐसे और इस तरीके से आराम से। जो एक लाइन मैंने बोला था ना कि ध्यान रखने वाली लाइन है, तो बस एक यही है। अब हो आएगा छठवां, one two three four five and six, one two three four five and six. देखिए ये लेंगे, इसको चढ़ाएंगे, फिर बीनेंगे। अब हमें क्या करना है, घटाना है। तो घटाने के लिए one two three four and five इसको लेना है। देखिए छः के बाद फिर हम घटा देंगे क्योंकि फिर ज़्यादा हो जाएगा। हो गया। अब देखिए पाँच हो गया, अब बचा चार, एक दो तीन और ये चार। अब बचा तीन, एक दो और ये तीन।
ये हो गया। अब बचा दो, एक और ये दो। देखो अब ये दोनों को हमें चढ़ाना है और ये बीन लेना है, एक फंदा एक्स्ट्रा बीनना है और फिर ये साइड के हैं तो इसे भी बीन लेंगे। अब देखिए ये हो गया बैक साइड से डिज़ाइन आपका कंप्लीट। अब जो है सामने से जो डिज़ाइन दिखेगा वो आप देखिए कितना प्यारा है। देखिए टनटनाक कुछ इस तरीके से जो है ये डिज़ाइन बना है ना, बहुत ही आसान सा। इसे आप वॉशिंग मशीन में धुलें, हाथ से धुलें, ये निकलने वाले नहीं हैं क्योंकि हमने इसमें ही सेट किया हुआ है ये फ़िश सेल डिज़ाइन। इसका मैंने नाम रखा है फ़िश सेल डिज़ाइन। तो बस इसी तरीके से आपको बनाना है और बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन बन करके तैयार हो जाएगा। आप इसे स्वेटर में, मफलर में, फुल स्वेटर में, किसी में भी बना सकते हैं। अब जो नेक्स्ट जो है ना, इसके बीच में बनाना है। अब बीच वाले फंदे को बनाने के लिए उससे पहले हमने जो यहाँ पे सेवन लाइन सीधा उल्टा बनाया है उसे ही बनाना है यहाँ से यहाँ तक पहले। तो क्या करेंगे, पहले फंदे उतारेंगे और सभी फंदे सीधे बीन लेंगे। ये हो गया राइट साइड से। अब जो है उस दो डिजाइन के बीच में डिजाइन आप कैसे बनाएंगी वो भी मैं आपको बता देती हूँ। तो उससे पहले थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी और ये सेवन लाइन जो है सिंपल ही बीनना पड़ेगा। आप इस डिज़ाइन को कहीं पे भी बैठे हुए भी, बात करते हुए भी बना सकती हैं। टीवी देख रही हैं उसमें भी आप बना सकती हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बस एक लाइन जो है बस उसमें ध्यान देना है आपको और गिन गिन करके फंदे उठाना है, वरना ये फन जो है ना डिज़ाइन बिगड़ जाएंगे। तो इस तरीके से हमें सभी फंदे सीधे बीन लेने हैं। देखिए ये अब मैं इसे कंप्लीट कर लेती हूँ। आप भी फटाफट कंप्लीट कर लीजिए वरना आपका भी टाइम वेस्ट हो जाएगा। तो इसीलिए मैं इसे पूरी सेवन रो को कंप्लीट कर लूँगी, सिर्फ उल्टा और सीधा बीन करके। सो फ्रेंड्स ये देखिए नेक्स्ट डिज़ाइन के लिए मैंने सेवन रो बना करके कंप्लीट कर लिया है, कुछ इस तरीके से प्लेन। अब आ जाएंगे हम बैक साइड में। तो आपको लगेगा कि आपको कैसे पता चलेगा कि सेवन लाइन बन चुके हैं। तो ये वाले जो फन, ये वाला डिज़ाइन है ना, ऐसे यहाँ से आप गिन लीजिएगा, इसको छोड़ के एक दो तीन चार पाँच छः और ये सात, सात लाइन जो है हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब जो है हम नेक्स्ट डिज़ाइन के लिए तैयार हैं। तो इसके लिए क्या करना होगा, आपको घर वर गिनने की ज़रूरत नहीं है। पहले क्या करना है, पहले फंदे उतार लेंगे। एक फंदे हम हमेशा जो है सिंपल बीनते हैं तो इसे सिंपल बीन लेंगे। अब जो है यहाँ पे हमने दो फंदे यहाँ से स्टार्ट किए थे, अब डायरेक्ट हमें सिक्स फंदे को स्टार्ट करना है। One two three four five and six, one two three four five and six. ये देखिए सबसे नीचे वाले फंदे को उठाएंगे, सिक्स वाले को, और इसको ऊपर चढ़ाएंगे।
और दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे। देखिए इस तरीके से हो गया। अब जो है five, one two three four and five, five फंदे यहाँ से और इसको चढ़ाना है, फिर बिन लेना है। अब जो है four, one two three and four, फिर थ्री, वन टू थ्री, फिर टू, वन टू। बस जैसा कि मैंने बताया है फर्स्ट रो में उसी तरीके से बनाते जाना है। अब वन, इसको सिंपल ही बिनेंगे। अगेन हमें वन टू यहाँ से नीचे से लेके जाना है, चढ़ाना है और फिर बीनना है। फिर वन टू थ्री ये वाले तीसरे वाले फंदे को लाना है, चढ़ाना है और ये बीनना है। दो फंदों को हम हमेशा एक साथ ही बनाएंगे ताकि घट जाएगा। अब four, one two three and four. अब fifth, one two three four, one two three four and five, then six, one two three four five and six, one two three four five and six. ये देखिए इसको लेना है। Again five, one two three four and five, फिर four, one two three and four, फिर three, one two and three, then one two, फिर एक फंदे सिंपल। अब फिर से one two, two three four, one two three four, one two three four, five, one two three four and five. अभी लास्ट के वन फंदे इसे बीन लेंगे। देखिए कुछ इस तरीके से। अब जब सामने लाएंगे तो कुछ ऐसे बनेगा। देखिए इसके ऊपर में अब जैसे यहाँ पे बना, फिर यहाँ पे बना, फिर आगे आप नेक्स्ट इसमें ही इस तरीके से ही बनाते जाइएगा सिक्स ड्रॉप बीनने के बाद। तो यहाँ तक मैंने दो लाइन आपको बना करके दिखाए हैं कि कैसे आप बना सकते हैं इस डिज़ाइन को। तो जब ज़्यादा बना लेंगी आप तो बहुत ही प्यारा नज़र आएगा। देखिए फ्रेंड्स, जब आप ज़्यादा बनाएंगी तो कितना सा प्यारा सा डिज़ाइन बन करके तैयार हो जाएगा। यहाँ पे मैंने दो लाइन आपको बना करके दिखाया है। तो उम्मीद करेंगे आप सभी को डिज़ाइन प्लस ये वीडियो हेल्पफुल लगे होंगे। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और जो भी स्वेटर बनाती हैं उसमें शेयर करें। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video. Thank you.